So hey guys, good morning and welcome back in our new video. तो I hope कि सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और आगे भी ऐसे रहेंगे। तो गाइस वीडियो के अंदर बात करेंगे अपने आने वाले अपकमिंग EMOTE ROYAL EVENT के बारे में, जिसके अंदर दोस्तों आपको बहुत सारे इमोट वगैरह जो है देखने को मिलने वाले हैं, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे आने वाले अपकमिंग वैलेंटाइन के कुछ स्पेशल इवेंट्स के बारे में। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे आने वाले ईवो बंडल के रिटर्न के बारे में, आने वाले दोस्तों अपकमिंग मोको स्टोर इवेंट्स के बारे में, जो कि इंडिया और बांग्लादेश सर्वर के ऊपर आपको देखने को मिलेंगे। बहुत सारे कमेंट वगैरह का जो रिप्लाई है वो आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। आने वाले बहुत सारे इवेंट्स के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि फटाफट इस वीडियो को लाइक और चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इन गेम इवेंट के बारे में। तो गेम के ऊपर आ चुका है न्यू टॉपअप इवेंट और इसमें हुआ है काफ़ी तगड़ा वाला स्कैम, क्योंकि दोस्तों सौ डायमंड के अंदर आने वाला था टॉयलेट मैन इमोट, लेकिन गरेना वालों ने कल रात ही जो रिवार्ड्स हैं उसको चेंज कर दिए हैं। यहाँ पे जो है अपना जो साइथ की स्किन है उसको दे दिया है। तो भाई जो साइथ की स्किन है ये विंटर स्पेशल है और विंटर इवेंट जो है कब के खत्म हो चुका है, लेकिन गरेना वाले पता नहीं कौन सा नशा कर रहे हैं भाई। पहले ये वाला जो इमोट आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये वाले इमोट का जो है टॉप अप इवेंट आने वाला था, लेकिन कल ही रात को गरेना वालों ने क्या किया कि इसका जो बैनर है उसको हटा दिया था। तो इसके बारे में मैंने आपको अपने टेलीग्राम पे बताया हुआ था कि इवेंट जो है चेंज हो चुका है। बाकी दोस्तों विंटर का जो साइड स्किन है वो दे दिया गया है, लेकिन विंटर इवेंट के अभी भी जो लेजेंडरी बैनर अवतार है और जो यहाँ पे फेस पेंट है वो अभी तक नहीं आ रखा है। तो इसका मतलब यह है कि आने वाले दिनों के अंदर ये जो लेजेंडरी फेस पेंट वगैरह है या फिर जो अवतार वगैरह है या फिर विंटर के जो भी पेंडिंग आइटम पड़े हुए हैं, ये भी आपको बहुत जल्द जो है किसी न किसी इवेंट में जो है देखने को मिल जाएंगे। तो भाई गरेना वाले पता नहीं ऐसा क्यों करते हैं, तो क्या ही बोल सकते हैं। बाकी दोस्तों क्वेश्चन निकल के आता है कि भाई चलो ठीक है, अब ये इमोट कहाँ आएगा। तो देखो भाई मैंने आपको पहले ही बताया हुआ था कि बहुत सारे सर्वर के ऊपर ये जो इमोट है या तो मोको स्टोर में दिया गया था या फिर फेड व्हील इवेंट में। तो यहाँ पे दोस्तों आप ये मान के चलो कि अब ये टॉप इवेंट के अंदर तो नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि ये आपको आने वाले टाइम के अंदर या तो मोको स्टोर में ये जो इमोट है वो देखने को मिल सकता है, और अगर मोको स्टोर में नहीं आता है तो फेडेड व्हील इवेंट में आपको ये वाला जो टॉयलेट मैन इमोट है उसको अवेलेबल कराया जाएगा। तो अगर ये इमोट आपको काफ़ी पसंद है तो कुछ दिनों का वेट करो, कुछ दिनों के बाद ये इवेंट आपको देखने को मिलेगा। बाकी एक और क्वेश्चन निकल के आता है कि भाई हंड्रेड परसेंट का जो बोनस टॉपअप है या फिर लेस is more कब आएगा। तो देखो भाई मैं आपको बता चुका हूं कि अपने मार्च मंथ में दो दो फेस्टिवल इवेंट है, एक अपना होली इवेंट है, एक अपना रमजान इवेंट है। तो इन इवेंट्स के टाइम पे ही आपको जो बोनस डायमंड टॉपअप है या फिर जो लेस is more का टॉप इवेंट है वो देखने को मिलेगा। तो जब भी फेस्टिवल इवेंट आता है तो आपको पता ही है कि बोनस डायमंड या फिर लेस is more का जो इवेंट है वो हमेशा दिया जाता है। तो इस बार भी आपको रमजान या फिर होली में से किसी न किसी एक इवेंट में जो है बोनस डायमंड या फिर लेस is more का जो इवेंट है वो देखने को मिलेगा। अभी दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन निकल के आ रहा था कि भाई हमारा जो रेड वाला गोल्डन सेट बंडल यहाँ पे डिजाइन किया गया है और जो हमारे यहाँ पे सिलेक्टेड सीरीज का बंडल बनाया गया है, तो ये बंडल कब आने वाला है और क्या इस बंडल के साथ जो हमारे ओल्ड वाले गोल्डन सेट के बंडल हैं वो भी रिटर्न पे आएंगे या फिर नहीं आएंगे। तो दोस्तों आपको बता दूं कि इस वाले गोल्डन सेट के साथ आपको पुराने वाले जो गोल्डन सेट के बंडल हैं वो जरूर देखने को मिलेंगे। आपको पता ही है कि जब भी गरेना वाले कोई नया बंडल डिजाइन करते हैं और जब भी उसका इवेंट गेम में देते हैं तो उसके रिलेटेड जो भी ओल्ड आइटम होता है वो भी रिटर्न पे आता है। जैसे क्रिमिनल बंडल के टाइम पे सारे क्रिमिनल बंडल रिटर्न पे आए हुए थे। तो दोस्तों जब भी ये वाला इवेंट हमारे गेम के ऊपर आएगा तो आपको जो ओल्ड वाले गोल्डन सेट है और जो नया वाला गोल्डन सेट है वो देखने को मिलेगा। और इवेंट के बारे में बात करें तो आपको इवेंट जो है टोकन व्हील का इवेंट ही देखने को मिलेगा। और डेट के बारे में बात करें तो देखो भाई फिलहाल तो ये नहीं आने वाला है, मार्च मंथ तक ही आपको ये वाला जो इवेंट है वो देखने को मिलेगा। अभी दोस्तों मैं आपको बाहर के एक सर्वर का इवेंट दिखा देता हूँ। तो बाहर के एक सर्वर के ऊपर जो न्यू ईयर का इवेंट है वो चल रहा है और न्यू ईयर इवेंट के अंदर दोस्तों ये अपना जो झाड़ू वाला इमोट है इसको बिल्कुल फ्री में दिया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, ये वाला जो इमोट है ये बिल्कुल ब्रांड न्यू इमोट हमारे ओई फोर्टी थ्री अपडेट में निकल के आया हुआ था। तो ये वाला जो न्यू इमोट है हमारे बाहर के एक सर्वर के अंदर जो है फ्री में दिया जा रहा है। तो हो सकता है दोस्तों कि आने वाले किसी इवेंट में इंडिया सर्वर के ऊपर भी या फिर बांग्लादेश सर्वर के ऊपर भी आपको यही वाला जो इमोट है वो फ्री में दिया जाए, क्योंकि आपको पता ही है कि जब भी कोई इमोट फ्री में दिया जाता है तो वो लगभग हर सर्वर के ऊपर कहीं ना कहीं फ्री में ही देखने को मिलता है। हाँ, इवेंट थोड़ा अलग हो सकता है, तो यहाँ तो न्यू ईयर इवेंट चल रहा है बट इंडिया में न्यू ईयर इवेंट तो जो है कब के खत्म हो चुका है। तो इंडिया में न्यू ईयर इवेंट तो नहीं आएगा, लेकिन हाँ किसी अदर इवेंट में हो सकता है रमजान इवेंट में या फिर किसी अदर इवेंट के अंदर आपको ये वाला इमोट जो है फ्री में दिया जाए। तो इमोट काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा जो इसका एनिमेशन है वो यहाँ पे बनाया गया है। तो अगर फ्री में मिलता है तो काफ़ी अच्छी बात जो है निकल के आ जाएगी। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी दिनों से हमारा जो एनिमेशन और स्काईविंग का जो मोको स्टोर है वो अपने को देखने को नहीं मिला है। तो बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि कैसा मोको स्टोर आने वाला है और कौन सा आने वाला है। तो स्क्रीन के ऊपर दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के जो अराइवल एनिमेशन है और कुछ इस तरीके के जो स्काईविंग है वो आपको बहुत जल्द जो है मोको स्टोर इवेंट में जो है देखने को मिल सकते हैं। थोड़े बहुत जो रिवार्ड है वो चेंज होके आ जाएंगे क्योंकि ये अदर सर्वर का है, तो इंडिया में जब ये आएगा तो थोड़े रिवार्ड चेंज हो सकते हैं, लेकिन जो भी है आपको इस तरीके का जो मोको स्टोर है वो बहुत जल्द देखने को मिलेगा। तो फरवरी के लास्ट में या फिर मार्च के फर्स्ट वीक तक इस तरीके का जो मोको स्टोर है उसके आने का चांस है। बाकी अभी डेट जो है कंफर्म नहीं हुई है क्योंकि कोई बैनर अभी निकल के नहीं आ रखा है। तो जैसे कोई बैनर निकल के आ जाता है तो मैं आप सभी लोग के साथ जो है शेयर कर दूंगा। अभी दोस्तों बात करते हैं टुनाइट अपडेट के बारे में। तो कल सबसे पहले आपको एक इमोट जो है फ्री में मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, जिसका नाम होगा फ्री डुओ EMOTE EVENT. लेकिन ये जो इमोट है ये आपको सिर्फ ट्रायल के तौर पे दिया जाएगा, मतलब आपको कुछ दिनों के लिए दिया जाएगा, परमानेंट नहीं दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको ये परमानेंट चाहिए तो उसकी भी व्यवस्था की गई है। उसकी व्यवस्था क्या है? उसकी व्यवस्था है इमोट रॉयल। जी हाँ दोस्तों, इमोट रॉयल का इवेंट आपको देखने को मिलेगा। कुछ इस तरीके का जो बैनर है वो आपको गेम के अंदर देखने को मिल जाएगा। अगर हम बात करें इमोट रॉयल के फुल रिव्यू के बारे में तो इमोट रॉयल के अंदर लगभग चार इमोट आने वाले हैं जो कि बैनर में दिखाए गए हैं। तो कौन कौन से इमोट है मैं आपको दिखा देता हूँ।
सबसे पहले दोस्तों आपको what a pair वाला जो इमोट है वो देखने को मिल जाएगा, जो कि अपना एक डुओ इमोट है। तो इस इमोट को करने के लिए आपको एक डुओ पार्टनर की जरूरत होगी। तो अगर आपके पास पार्टनर है तो अगर आप ये इमोट करते हैं तो काफ़ी कूल लगता है। इसके बाद जो अगला इमोट है वो है अपना बी माई वैलेंटाइन इमोट। तो ये वाला इमोट पिछले साल आया हुआ था, तो ये वाला इमोट भी आपको जो है रिटर्न पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद जो अगला यहाँ पे हमारा इमोट निकल के आ रहा है वो है अपना हैलोवीन स्पेशल। तो ये वाला इमोट जो है काफ़ी पहले भी एक दो बार आ चुका है, तो दोबारा आने वाला है। इसके बाद जो अपना लास्ट वाला इमोट है वो है अपना कैमरामैन इमोट। तो ये इमोट भी काफ़ी टाइम रिटर्न पे आ चुका है, लेकिन बार बार पता नहीं गरेना वाले यही इमोट को क्यों दे रहे हैं भाई। इससे अच्छा फ्लैग इमोट या फिर जो अपना अदर इमोट है वो इमोट को दे सकते थे, रोज इमोट को दे सकते थे, लेकिन गरेना वाले आपको पता ही है कि अलग ही लेवल का नशा करके बैठते हैं भाई, एक ही इमोट को बार बार दिए जा रहे हैं। तो चलो जो भी है, इस तरीके का EMOTE ROYAL का इवेंट कल आपको देखने को मिलने वाला है। तो अगर आपको ट्रायल में इमोट अच्छा लगता है तो फिर आप इसको परमानेंट निकाल सकते हैं। अगर डायमंड की बात करें तो डायमंड अच्छे खासे आपके यहाँ पे लग जाएंगे। अब बात करते हैं कमेंट के बारे में। तो एक भाई ने कमेंट किया है कि भाई गोल्ड रॉयल बदला नहीं है, इसका क्या सीन है। तो देखो भाई मैं आपको बता दूं कि जो गेम के अंदर गोल्ड रॉयल चल रहा है अभी उसको खत्म होने में काफ़ी दिन है, आप जाके देख सकते हैं कितने दिन बचे हुए हैं। तो जब तक वो दिन पूरे नहीं होते हैं तब तक आपको कोई नया गोल्ड रॉयल देखने को नहीं मिलेगा। और बात करें स्पेशल गोल्ड रॉयल के बारे में तो थोड़ा बहुत चांस है कि आपको होली के टाइम पे या फिर रमजान इवेंट के टाइम पे कोई स्पेशल गोल्ड रॉयल देखने को मिल जाए, हालांकि कोई कंफर्मेशन नहीं है। इसके अलावा कुछ लोगों ने पूछा है कि झंडा वाला इमोट कब आएगा और गिफ्ट स्टोर में डिस्काउंट आएगा या फिर नहीं आएगा। तो देखो भाई जो अपना झंडा वाला इमोट है फिलहाल तो नहीं आने वाला है, तो आने वाले अपकमिंग इमोट पार्टी में ही आपको जो न्यू फ्लैग वाला इमोट है वो देखने को मिल सकता है। बाकी गिफ्ट स्टोर के बारे में बात करें तो आपको पता ही है कि गिफ्ट स्टोर का जो इवेंट है वो चौदह या फिर पंद्रह फरवरी के दिन ही आता है। तो अगर बैनर निकल के आ जाएगा तो मैं आपको बता दूंगा कि कंफर्म आने वाला है या नहीं आने वाला है। बाकी फिलहाल तो अभी कुछ कह नहीं सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। इसके अलावा एक भाई ने पूछा है कि भाई मुझे स्कॉर्पियो बंडल नहीं चाहिए, कोबरा बंडल ही चाहिए। तो देखो भाई कोबरा बंडल भी आएगा, स्कॉर्पियो बंडल भी आएगा, दोनों बंडल आएंगे, बस तो आपको थोड़ा वेट करना है। लेकिन जो चांस है जो मेरे हिसाब से मुझे लगता है, मेरे हिसाब से स्कॉर्पियो बंडल पहले आएगा, फिर उसके बाद ही जो है कोबरा बंडल आएगा। तो क्योंकि कोबरा बंडल एक दो बार आ चुका है, स्कॉर्पियो नहीं आ रखा है, तो स्कॉर्पियो पहले आने का चांस है। बाकी दोनों बंडल आपको देखने को मिलेंगे, बस आपको इंतजार करने की जरूरत है। तो अभी इस वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर करें।